श्री Kedarnath धाम में दर्शन को सुगम बनाने के क्रम में टोकन व्यवस्था शुरू की गई है। यात्रियों को बाबा के दर्शनों के लिए लंबी लंबी लाइन में खड़ा नहीं रहना पड़ेगा। यात्रियों को दर्शन के लिए टोकन दिए जाएंगे। अपनी बारी आने पर ही मंदिर परिसर में थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा और अपनी टोकन नंबर आने पर दर्शन आसानी से कर सकेंगे।
देखिए, प्रशासन द्वारा Kedarnath जी में एक टोकन व्यवस्था शुरू की गई है। इस व्यवस्था को शुरू करने का पर्पज़ ये है कि चूंकि वहाँ पे तीन, चार, पाँच घंटे की वेटिंग है तो लोगों को इतना लंबा समय तक लाइन में न लगना पड़े, वो Kedarnath जा कर के और घूम सकें, रेस्ट कर सकें, कहीं अपना आराम कर सकें, बाकी चीज़ें देख सकें, इस हेतु टोकन व्यवस्था शुरू की गई है। किंतु देखने में यह आ रहा है कि टोकन मिलने के बावजूद भी लोग बाग लाइन में शुरू से ही लगे रहते हैं। तो कृपया करके ऐसा ना करें। मान लिया आप वहाँ पे दस बजे पहुँचे और आपको टोकन मिला है तीन से चार बजे का, तो आप तीन बजे ही आए, तब आपको लाइन में एंटर करने दिया जाएगा। आप दस से तीन बजे तक आराम से Kedarnath क्षेत्र में घूम सकते हैं। तो ये टोकन व्यवस्था को सही से लागू कराने में मैं लोगों से अपील कर रहा हूँ कि कृपया करके हमारी पुलिस की मदद करें।